प्रशिद लिखक रिक्सन बॉंड का घर लांडोर अपने तेंदूओ देवदार के फीडो और बरफिलो पहाड़ियों के लिए जाना जाता है एक ब्रिटिस भारत युक का च्छाबनी सहर और मसूरी से 30 मीटनट की ड्राइब पर सहर का हर हिश्चा सीधे एक तस्वीर से बाहर दिखता है सूरज को ढलते हुए देखे और द्याती घरों में रहें लोग प्रिय प्रियटन अस्थलों से दूर आप खुद को सहर की प्राकिर्टिक संदर्ता में फोया हुआ पाएंगे अपनी खाली समय में दो पुराने चर्चों सेंट पॉल चर्च और केलाम मेमोरियल चर्च को देखना न भूले खुजविन से बापस आते समय अपने मीठे सौकिन दोस्तों को लेंड़ोर वेख हाउस में जरूर दावाएंगे कर दोस्तों आप सभी को स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर नए सफर की सुरुवात होने वाली है जहां हम हर कदम पुरानी कहानियों को नए रंग में रंगेंगे आईए साथ मिलकर इस सफर में कोई नया अध्याय लिखें और हमारी धरोहर संस्कृतिक विवदता और खोज को नए द्रिष्टी कोन से देखें यह है हमारा यात्रा आपके साथ किर्पया चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन की घंटी बजा दे और आगे की यात्रा के लिए बढ़ लेंड़ और उत्राखंड भारत का एक सुंदर पहाड़ी छेदर है जो अपने स्वांती सुंदरता और कला से अभी बूत है यह भारतिय राजा और अंग्रेज सामराज के दौरान बना हुआ एक प्राचीन ही लस्टेशन है जो अभी अपने आत्मिय सुंदर्य और प्रातत्विक महत्तों के लिए प्रशीद है यहां कुछ महत्यपुन तत्थ हैं जैसे की आगे बत लेंड़ मुक्त मसूरी के उपर इस्तित है और इसका बातवरन सांत और हरित है यह पहाली अस्तल आक्रितिक रूप से बहुत तंत्री है और बन्य जीवो पेडों और फूलों की भरमार से घिरा हुआ है और का एक परमुख हिस्सा चर्च रोड है जो काफी चर्ची है यह रोड प्रमपरगत चर्च अस्तल और केफी घरों से घरा हुआ है लेंडोर अंग्रेज समराज के दारन बना था और इसलिए यहां प्रातत्विक भवन गिर्जागर और राजा महराजों के अवास है जो इस अस्तान को अयतिहासिक महत्र बढ़ाते हैं लेंडोर का आसपास का संदर्य बहुत अंत्री प्राक और वो अकरसित करता है लेंडोर केंट एक छोटा सा बाजार है जो यहां के निवासी की अवस्तर को पूरा करता है चैर्च रोट की गलियां रेस्तरा आर्ट गलरीज और कैफी आउप्स आउप्स से भरी हुई है लेंडोर केंट बिभाग्य आर्मी स्कूल सेना के लिए ए और इसे देश भर में प्रासिद्धी प्राप्त है लेंडोर एक ऐसा स्थान है जो सांती सो भाविक सौंदर रहे और एटिहासिक रिचनेस के साथ आपको आत्मिय और प्रशन करता है अगर आप घूमने के सौकून है तो आप अप्रिल टु जून यहां आ सकते हैं लेंडो डिली से मसूरी होते हुए 300 किलोमीटर के दूरी पर है आपका समर्थन और प्यार मेरे लिए अत्यंत महतेपूर्ण है आसा करता हूं आप सभी की साहिता से मेरे चैनल को एक वी सी सस्कान मिले मैं आप सभी के प्यार और समर्थन के लिए किरतघ्य हूं जिन्नोंने मुझे उत्साहित और प्रेडित किया है आपकी परतिक किरियाएं और सुझाओ ने मेरे काम को और भी महत्यपूर्ण बना दिया है आप सभी का साथ होना मेरे लिए एक अद्बुत सफलता का शुरूत है और मैं आप सभी का अभारी हूँ आपने मेरे इस सांदास सफलता का सफल साजा किया आप सभी मेरे लिए एक परिवार के सध़स्य हैं और इस पर मैं गर्वित हूँ आगे भी ऐसे ही प्यार और समर्थन साथ आप सभी के साथ बढ़ता रहोगा आपका साथी रहना मेरे लिए गर्व का कारन है आप सभी को धन्यवाद